इंटर कन्वर्जन, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज होना, कन्वर्जन होना उसका। तो हमने दो कन्वर्जन के बारे में डिस्कशन कर लिया था। एक हमने पढ़ा था सॉलिड से लिक्विड कैसे बनता है, ठीक है, एंड दूसरा हम पढ़े थे कि लिक्विड से सॉलिड कैसे बनता है, उसका रिवर्स। जब सॉलिड से लिक्विड बनता है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं फ्यूज़न और मेल्टिंग, एंड जब लिक्विड से सॉलिड हमारा बनता है तो उसको बोलते हैं फ्रीजिंग और solidification. एंड थर्ड आज हम पढ़ने वाले हैं vaporization और boiling. ये हमारा क्या होता है, इस प्रोसेस में हमारा जो मैटर का जो लिक्विड स्टेट होता है, कोई सब्सटेंस है लिक्विड स्टेट में है, वो गैस स्टेट में चेंज हो जाता है। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं vaporization और boiling. Boiling क्यों बोलते हैं, देखिए एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज हम किचन में गए, ओके, वहाँ पे हमने एक बर्तन लिया, कंटेनर, उसमें हमने पानी रखा, ठीक है। अब हम फ्लेम नीचे से जलाएंगे तो पानी खूब ज़्यादा जब वो बॉयल होने लगेगा, बॉयल का मतलब उबलने लगेगा, तो उसमें से वेपर्स निकलते हैं, ठीक है, भाप जिसको हम बोलते हैं उसी को यहाँ पे वेपर्स बोलते हैं। तो ये वेपर्स निकलते हैं। तो जो हमारा पानी हम कंटेनर में लिए थे, ठीक है, ये हमने पानी लिया है, तो ये हमारा क्या होता है, लिक्विड स्टेट में होता है, एंड इससे जो हमारे भाप निकलते हैं वो किसमें होते हैं, गैसियस स्टेट में होते हैं। तो ये वेपर्स हमारे क्या होते हैं, गैसियस स्टेट में। वेपर्स बनने की प्रोसेस को ही हम बोलते हैं vaporization. Vaporization कैसे होता है, जब हम इसको बॉयल करेंगे वाटर को, ओके, तो इसी प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, vaporization और boiling, ठीक है। आपको समझ में आ गया, इसका छोटा सा डेफिनेशन है, देखिए क्या है, आसानी से समझ में आ जाएगा। The process of conversion of a liquid state into a gaseous state is called vaporization और boiling. वो प्रोसेस जिसमें एक लिक्विड स्टेट का कन्वर्जन होता है, चेंज होता है किसमें, गैसियस स्टेट में, उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं vaporization और boiling. Boiling के थ्रू हमारा ये प्रोसेस हो रहा है। जब हम पानी को बॉयल करेंगे तभी उसमें से वेपर्स निकलेंगे, ठीक है। वेपर्स किस में होते हैं, गैसियस स्टेट में। तो लिक्विड स्टेट हमारा चेंज हो जाता है गैसियस स्टेट में, इसी को हम बोलते हैं vaporization और boiling. तो I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा vaporization का प्रोसेस शॉर्ट में। अब हम पूरे इसको अच्छे से समझते हैं कि इसमें पार्टिकल का अरेंजमेंट कैसे होता है, इसमें कितना टेम्परेचर हम देंगे तो वाटर बॉयल होगा, इस सब के बारे में हम समझते हैं। ओके, तो चलते हैं हम आगे। सो, अब हम थोड़ा सा पार्टिकल के अरेंजमेंट को डिस्कस कर लेते हैं कि पार्टिकल का अरेंजमेंट कैसा होता है। इसको हमने कई बार डिस्कस कर चुके हैं और आज फिर एक बार डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सॉलिड स्टेट है, ठीक है, ये लिक्विड स्टेट है एंड ये गैसियस स्टेट है। तो इसमें particles का अरेंजमेंट दिया हुआ है। देखिए जो सॉलिड के अंदर हमारे particles कैसे होते हैं, बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, इनके बीच का जो स्पेस होता है वो बहुत ही कम होता है, particles जो है वो मूव नहीं कर सकते। ये सब हमने सॉलिड से लिक्विड में चेंज होने में एंड लिक्विड से सॉलिड हो सॉलिड में चेंज होने के प्रोसेस में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। आप इसके पिछले वीडियो में देख सकते हैं फ्यूज़न एंड solidification. ओके, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, लिक्विड से चेंज होगा हमारा गैसियस स्टेट में। तो लिक्विड्स में पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या होता है, मॉडरेट होता है, ये मूव कर सकते हैं इधर उधर, ठीक है।
इसके बीच का जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है कि पार्टिकल कितने पास पास हैं एक दूसरे से। तो सॉलिड के कंपेयर में इसमें जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो मॉडरेट होता है, गैस से ज़्यादा होता है एंड सॉलिड से कम होता है। देखिए इसके पार्टिकल्स किसमें आएँगे, मॉडरेट होंगे, बीच में होंगे, इसके बहुत ज़्यादा दूर दूर हैं, इसके बहुत ज़्यादा पास पास है, तो बीच में हमारा क्या आएगा, लिक्विड स्टेट। तो हमारे जब हम इसको हीट देते हैं, जैसे हम पानी लिए उसको बॉयल करते हैं, नीचे से टेम्परेचर देते हैं हीट के द्वारा, तो क्या होता है, जो पार्टिकल्स का अरेंजमेंट है वो चेंज हो जाता है, पार्टिकल्स और दूर दूर हो जाते हैं, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, उनका मोशन बढ़ जाता है, उसको हम बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी, वो इंक्रीज़ कर जाता है। पार्टिकल एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं, गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, उनके बीच का जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो बहुत ही कम होता है एंड जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं किसी भी डायरेक्शन में फ्रीली मूव कर सकते हैं, इनकी डेंसिटी भी बहुत ही कम होती है। ओके, तो पार्टिकल का अरेंजमेंट आपको समझ में आ गया, क्या होता है, पार्टिकल का अरेंजमेंट हमारा चेंज हो जाता है। इसमें हमारे पार्टिकल्स पास पास होते हैं, इसमें एकदम दूर दूर हो जाते हैं। सॉलिड के कंपेयर में इसमें दूर होते हैं बट गैस के कंपेयर में पास पास होते हैं। ओके, अब आगे समझते हैं। तो जो चीज़ हम आपको एक्सप्लेन की है वही यहाँ पे वर्ड्स में लिखा हुआ है। क्या लिखा है, when we heat a liquid, जब हम किसी लिक्विड को टेम्परेचर देते हैं, उसको हीट करते हैं, गर्म करते हैं, it particles become more energetic, उसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं उनकी एनर्जी बढ़ जाती है। The kinetic energy of particles increases, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं, मूव करने लगते हैं। The energy supplied by heat overcomes the intermolecular force of attraction between the particles and the particles start moving fastly in all direction. As a result liquid changes into the gas. क्या होता है, हमने अभी तो समझाया है, वही चीज़ सेम थिंग यहाँ पे क्या हुआ है, लिखा हुआ है। जब हम टेम्परेचर देंगे तो टेम्परेचर हमारा क्या करता है, उसके बीच का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कम कर देता है, उनके बीच का जो बॉन्ड होता है उसको ब्रेक कर देता है। पार्टिकल्स हमारे लिक्विड में कैसे होते हैं, ठीक है, ये हमारा कंटेनर है, तो कुछ इस तरीके से हमारे लिक्विड के अंदर पार्टिकल्स रहते हैं। तो ये क्या करते हैं, इसको चेंज करके और दूर दूर पार्टिकल्स को कर देता है। इनके बीच का जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको बहुत ही कम कर देता है, जिससे पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। जब अरेंजमेंट चेंज हो जाएगा तो इनका स्टेट भी चेंज हो जाएगा, तो लिक्विड से चेंज हो जाते हैं गैसियस स्टेट में। ओके, तो चलिए हम समझते हैं एक्चुअली में वेपराइजेशन प्रोसेस होगा कैसे, एंड यहीं पे हम समझेंगे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या होता है, कितना टेम्परेचर देंगे तो हमारा जो वाटर है वो बॉयल हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिया है एक कंटेनर, एक बर्तन लिया है जिसके अंदर हमारा लिक्विड रखा हुआ है, आपको दिख रहा है यहाँ पे लिक्विड है। ठीक है, इसके अंदर पार्टिकल का अरेंजमेंट भी आपको दिख रहा होगा एंड ये हमारा यहाँ पे कन्वर्ट हो गया गैसियस स्टेट में। तो गैसियस स्टेट में चेंज होगा तो पार्टिकल का अरेंजमेंट चेंज होगा, यहाँ पे नज़दीक नज़दीक थे, यहाँ पे एकदम दूर दूर हो जाएँगे गैस के पार्टिकल्स। तो ये हमारा लिक्विड है, हम्म, ये लिक्विड है, ये क्या है, गैस है। ओके, तो हम चलते हैं, ये हमारा इंस्ट्रूमेंट्स है, इसको हमने इस तरीके से अरेंज किया है। ये हमारा जो नीचे है ये हमारा है बर्नर, बर्नर क्या करेगा, टेम्परेचर देगा, आग निकलेगा इससे, ओके। तो ये क्या है, बर्नर है। ये जो है ये पाइप है, इसके थ्रू क्या आएगा, हमारा गैस आएगा। एंड ये जो है इसको हम बोलते हैं ट्राइपॉड स्टैंड। इसको रख करके हम इसके ऊपर जो हीट करना होता है उसे करते हैं। एंड बीच में हम यहाँ पे रखेंगे, पहले हम ट्राइपॉड स्टैंड को रखेंगे, उसके बाद हम एक जाली जैसा होता है जिसको हम बोलते हैं वायर गॉस, तो उसको रखेंगे। उसके बाद हम लेंगे एक बीकर, ठीक है, चाहे या फिर हम इसको कंटेनर बोल दें, बर्तन बोल दें, कांच का होता है, ठीक है, बीकर। एंड इसमें हम लेंगे वन के जी वाटर, जो हमने वन के जी आइस को मेल्ट किया था किसमें, फ्यूज़न में, सपोज वही हमारा क्या है, आइस यहाँ पे मेल्ट हो गया। अब हम इसको क्या करेंगे, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, टेम्परेचर देंगे, ओके। तो हाँ, ये हमारा क्या है, थर्मामीटर है। थर्मामीटर क्या करता है, टेम्परेचर को मेजर करता है, बताएगा कितना टेम्परेचर है। तो प्रोसेस को हम स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा क्या है, बर्नर है। तो यहाँ से अब हम हीट देते हैं, ठीक है, यहाँ से टेम्परेचर अब हम इसको दे रहे हैं। तो टेम्परेचर क्या करेगा, इंक्रीज़ करेगा। सपोज़ हमने जो पानी लिया है नॉर्मल टेम्परेचर उसका कितना है, ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस हम यहाँ पे मान लेते हैं। तो अब हम इसको हीट देते जाएंगे, हीट देते जाएंगे, ये गर्म होता जाएगा, इसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, बढ़ता जाएगा। जितना टेम्परेचर बढ़ेगा ये हमारा जो थर्मोमीटर हमने यहाँ पे लगाया है इसमें शो होता रहेगा, दिखाता रहेगा। तो 25 डिग्री सेल्सियस से ये इंक्रीज़ करते करते जब तक ये 100 डिग्री सेल्सियस पे नहीं पहुँच जाएगा तब तक ये बॉयल नहीं करेगा, ठीक है। 100 डिग्री सेल्सियस पे वाटर का जो boiling पॉइंट होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है। तो जब तक ये 100 पे नहीं जाएगा ये थोड़ा सा भी पानी बॉयल नहीं होगा। जैसे ही इसका टेम्परेचर हम बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, हीट क्या कर रहे हैं, देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ से जलता जा रहा है तो हीट देते जा रहे हैं। जैसे ये हमारा 100 डिग्री सेल्सियस पे पहुँचेगा तुरंत हमारा जो वाटर है वो किस वेपर में बनना स्टार्ट हो जाएगा, वेपर फॉर्म में, इसमें से भाप निकलने लगेगा, वेपर निकलने लगेंगे। एंड ये प्रोसेस, इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तब तक रहेगा जब तक कि इसके अंदर जो पानी है जो हमने लिया है वो पूरा का पूरा वेपर्स में ना कन्वर्ट हो जाए। जितना भी इसमें पानी है ये पूरा खाली ना हो जाए बीकर एंड पूरा पानी हमारा वेपर्स में, गैस में ना कन्वर्ट हो जाए, तब तक इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस रहेगा। ये नहीं है कि हमने बर्नर यहाँ पे बंद कर दिया, बर्नर हम देते जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस ही है, इंक्रीज़ नहीं कर रहा है। हमने थर्मामीटर में ये टेम्परेचर दिखा नहीं रहा है, शो नहीं कर रहा है कि कितना टेम्परेचर यहाँ पे हो गया है। ये 100 डिग्री सेल्सियस पे ही रुक गया इसका टेम्परेचर। क्यों रुका है? क्योंकि जो हम इसको हीट दे रहे हैं, यहाँ से टेम्परेचर दे रहे हैं, वो टेम्परेचर क्या कर रहा है, जो हमारे लिक्विड के पार्टिकल्स उनके बीच का जो अट्रैक्शन फोर्स है उसको ब्रेक कर रहा है एंड उसको चेंज कर रहा है, किसमें, गैस स्टेट में पार्टिकल के अरेंजमेंट को चेंज कर रहा है। तो जब तक पूरा पानी हमारा क्या नहीं हो जाएगा, भाप बन के उड़ नहीं जाएगा, तब तक इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। थर्मामीटर में हमें उतना ही दिखाएगा। जबकि हम क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन ये हमें 100 से ज़्यादा नहीं दिखा रहा है। पहले क्या था, 25 था, फिर 26 हुआ, 27 हुआ, 28 हुआ, ऐसे करते करते हमारा 100 तक गया।
एंड थर्मामीटर में हमें दिखा रहा था, लेकिन जैसे हंड्रेड पे ये पहुंचा ये कांस्टेंट हो गया, वहीं पे रुक गया। कब तक रुका रहा रुका रहा जब तक कि पूरा पानी भाप बढ़ के उड़ नहीं गया, ठीक है। जब तक ये पूरा जो हमने वाटर लिया था वेपर फॉर्म में नहीं कन्वर्ट हो गया, तब तक ये टेम्परेचर हमारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ही रहा, जबकि हम इसको हीट सप्लाई करते रहे, इसका टेम्परेचर बढ़ाते रहे। तो यहाँ पे इसी को हम बोलते हैं latent heat of vaporization. Latent का मतलब होता है हिडन, छुपा हुआ। इसको हम हीट देते जा रहे हैं लेकिन हमें दिखाई नहीं दे रहा, थर्मामीटर में इसका टेम्परेचर बढ़ नहीं रहा है, ये कांस्टेंट हो गया है। तो जितना देर तक हमारा ये टेम्परेचर रुका रहेगा, ठीक है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहेगा, और जो हीट हम उसको देंगे जब तक ये इंक्रीज़ नहीं करेगा उतना हीट को हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ, यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है vaporization का, तो हम बोलेंगे latent heat of vaporization. Okay, तो हमने आपको boiling point and latent heat of vaporization समझा दिया है, ठीक है। अब हम उसका डेफिनेशन देख लेते हैं। यहाँ पे हमने लिया है boiling पॉइंट। Boiling पॉइंट क्या होता है? वो टेम्परेचर जिस पे हमारा जो हमने पानी लिया है तो वो उबलना स्टार्ट हो जाए, और जब तक वो पूरा उबल के पूरा भाप बन के उड़ नहीं जाता है तब तक हमारा उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, एंड उसी टेम्परेचर को हम बोलते हैं boiling पॉइंट। ओके, यहाँ पे क्या लिखा है? The temperature at which a liquid changes into a gas or vapour at atmospheric pressure is called boiling point. देखिए प्रेशर को हमने कुछ भी नहीं किया, जो हमारा एटमॉस्फेयर का प्रेशर है वही प्रेशर है, प्रेशर में कोई चेंज नहीं किए, हमारा टेम्परेचर चेंज हुआ है, हमने पानी लिया है, ठीक है, यहाँ पे हमने पानी लिया है, तो ये हमारा जब वेपर में चेंज होना स्टार्ट होगा, गैस में जैसे चेंज होगा, तो वहाँ पे जो टेम्परेचर हमारा आएगा वो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो उसी टेम्परेचर को हम बोलते हैं उसका boiling पॉइंट। तो वाटर का जो हमारा पानी का जो boiling पॉइंट होता है वो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। जैसे ही हमारा इसका टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जाएगा, हम इसको बॉयल कर रहे हैं, उबाल रहे हैं, वैसे ये वेपर्स बनना स्टार्ट हो जाएगा एंड ये किस में चेंज होने लगेंगे, गैसियस स्टेट में। और तब तक हमारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहेगा जब तक पूरा पानी क्या भाप बन के उड़ ना जाए, जब तक ये पूरा का ये जो हमारा कंटेनर है वो खाली ना हो जाए, ठीक है। तो boiling पॉइंट आपको समझ में आ गया, वो टेम्परेचर जिस पे हमारा जो लिक्विड है वो बॉयल करना स्टार्ट कर देगा, और जब तक पूरा लिक्विड बॉयल होके वेपर में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा तब तक उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, रुका रहेगा, उसी टेम्परेचर को हम बोलेंगे उसका boiling पॉइंट। ओके, सो हमने आपको लेटेंट हीट ऑफ vaporization समझा दिया है। क्या होता है लेटेंट हीट ऑफ vaporization? जब हम पानी लिए थे, उसको बॉयल कर रहे थे, उबाल रहे थे, ठीक, तो हमारा कितने टेम्परेचर पे पानी उबलता है? सौ degree Celsius, hundred degree Celsius पे जैसे जाता है उबलना स्टार्ट हो जाता है, एंड तब तक हमारा टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस ही रहता है जब तक कि पूरा पानी वेपर में कन्वर्ट ना हो जाए, पूरा भाप बन के उड़ ना जाए, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, नीचे से हम गैस तो जला ही रहे थे, बर्नर तो जला ही रहे थे, हम उसको हीट दे रहे थे, लेकिन हीट हमें दिखाई नहीं रहा था, उसका टेम्परेचर बढ़ ही नहीं रहा था, थर्मामीटर में नहीं दिखा रहा था, हंड्रेड पे ही रुक गया था। जब स्टार्टिंग में पानी लिए थे नॉर्मल टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस पे तो बढ़ता जा रहा था, 99 तक गया, 100 तक थर्मामीटर में दिखा रहा था कि हाँ टेम्परेचर बढ़ रहा है, बट जैसे हंड्रेड हुआ वहीं पे रुक गया, जबकि हम टेम्परेचर पहले भी दे रहे थे, अभी भी दे रहे थे। तो वो जो हम हीट उसको देते हैं वो हमें मेज़र नहीं होता है, नहीं दिखाता है, तो उसी हीट को हम बोलते हैं लेटेंट हीट।
लेटेंट का मतलब क्या होता है? हिडन, छुपा हुआ, ठीक है, इसको हम बोलते हैं छुपा हुआ हीट, हिडन, ठीक है। एंड यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है vaporization का, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ vaporization. तो यहाँ पे क्या दिया है, the latent heat of vaporization of a liquid is the quantity heat in joules required to convert one K G of liquid at its boiling point without any change in temperature. समझ में आया आपको क्या कह रहा है कि वो हीट का रिक्वायरमेंट, ठीक है, वो हीट की, वो रिक्वायर्ड हीट जिसमें हमारा क्या होता है, वन के जी जो लिक्विड होता है वो क्या हो जाता है, वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। उसके boiling पॉइंट, उसका जो टेम्परेचर होता है, boiling पॉइंट जो उसका टेम्परेचर होता है, उसी टेम्परेचर पे, उस टेम्परेचर को इंक्रीज़ किए बिना ही। समझ में आ रहा है आपको? वाटर का boiling पॉइंट कितना होता है, hundred degree Celsius without change in any temperature. तो boiling पॉइंट जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है उससे कम या ज़्यादा नहीं होगा, कोई चेंज नहीं होगा। और जो लिक्विड है हमारा वन के जी वो पूरा का पूरा किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर्स में। तो उसमें जितना हीट हमारा लगेगा, जितना हम हीट उसको दिए हैं नीचे से, उसी हीट को हम बोलेंगे लेटेंट हीट। तो कितना होता है लेटेंट हीट वाटर का? The latent heat of vaporization of water is twenty two point five into ten to power five joule per K G. इसका मतलब क्या है कि एक के जी जो लिक्विड है हमारा वाटर, उसको हमें वेपर्स में कन्वर्ट करने के लिए twenty two point five into ten to power five joule heat की रिक्वायरमेंट होगी। एंड नेक्स्ट हमारा क्या है, the latent heat of fusion. उसमें हमने शायद भूल गए थे, हम बताया नहीं थे, तो यहाँ पे आप नोट कर लीजिएगा। The latent heat of fusion of ice is three point three four into ten raised to power five joule per K. Okay, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।